हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Naman Jalalpur में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में कि जब भी आप किसी नए वीज़ा पर आते हैं तो आपको किस परेशानी का सामना करना पड़ता है और जब आप यहाँ नए आते हैं तो क्या क्या करना पड़ता है, आपका कफील आपसे क्या क्या करवा सकता है और किन किन चीज़ों से सामना परेशानी का सामना करना पड़ सकता है आपको। तो आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे आपसे, तो बने रहिए हमारे इस वीडियो में। और दोस्तों आपसे एक हमारी रिक्वेस्ट है कि आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो यार, सब्सक्राइब कर लो, वीडियो देख रहे हो सब्सक्राइब कर लो, जिससे आप लोगों को अच्छी अच्छी जानकारी मिलेगी। दोस्तों हमारे इस चैनल पर सिर्फ आपके मतलब की बातें ही मिलेंगी, फालतू की कोई बात नहीं मिलेगी। हम इस चैनल पे सिर्फ वही वीडियो बनाते हैं, वही वीडियो लेके आते हैं जो सिर्फ आपके काम की हो, अन्यथा कोई वीडियो हम ऐसा नहीं बनाते जो दुनिया भर का न्यूज ये वो ये सब नहीं, सिर्फ आपके काम का, जो आपके काम का है बस वही हम वीडियो में बताते हैं और वही चीज हम आपको उसी के बारे में जागरूक करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, ताकि जितने भी लोग हैं इंडिया में या कहीं, आप लोग जितने भी लोग यहाँ आने वाले हैं या आना चाहते हैं या इस आने के बारे में सोचते हैं और उनको कोई भी गलतफहमी है, तो सारी गलतफहमी हम इस वीडियो में दूर करेंगे, और ताकि आप लोगों के मन में जो भी डर रहे वो चला जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जब आप इंडिया से फ्लाइट लिए सऊदी आ गए, सऊदी एयरपोर्ट पर जब आप बाहर निकले तो आपका कफील जाएगा आपको रिसीव करने के लिए। अगर कफील नहीं जाता है तो वो किसी को भेज भेजेगा, और अगर किसी को भेजता भी नहीं है तो आपके जो आपका जो वीजा स्टंप हुआ रहता है उसी पे आप देखेंगे आगे पीछे कफील का नंबर लिखा रहता है, तो उस नंबर पे आप वहां से किसी से भी बाहर निकल के किसी टैक्सी वाले से या किसी से भी फोन करके बात करवा के आप आ सकते हैं। बिल्कुल भी यहाँ घबराने का नहीं, कोई कोई भी मतलब टेंशन नहीं लेना है आपको। अधिकतर कफील लोग जाते हैं लेने के लिए, अधिकतर नहीं जाते हैं, तो अगर नहीं जाते हैं तो वो अपने किसी आदमी को भेजते हैं, तो अगर जाते हैं तो रिसीव करके ले आते हैं या जो भी है किसी भी तरह आप यहाँ आ गए तो अगर जिस घर में आप आ रहे हो, अगर वो उस घर में आप पहले ड्राइवर हो तब तो रूम वूम हर एक चीज का अरेंज करना पड़ता है आपको, वो अरेंज करवाता है। अगर दूसरे तीसरे ड्राइवर हो तो पहले से ही ड्राइवर का रूम सब कुछ रेडी रहता है, आपको केवल सामान वगैरह इधर उधर जो भी कमी वगैरह रहे वो अपने कफिल से आपको बात करके अपने कफिल से सब कुछ लेना है। तो दोस्तों जब आप पहली बार आए तो आपको लैंग्वेज वगैरह के बारे में तो कोई जानकारी है नहीं, थोड़ा बहुत इंग्लिश जानना बहुत ज़रूरी है। इंग्लिश अगर थोड़ा बहुत जान रहे हैं आप तो आसानी से बात कर सकते हैं। एक महीना दो महीना किसी भी तरह आप डील करेंगे तो धीरे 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 आप सब कुछ सीख जाएंगे। और देखिए, आप सोच रहे होंगे कि हमको अरबी इतनी जल्दी कैसे आएगी, तो मैं आपको बता दूं कि ये जो हमारा मस्तिष्क है, हमारा दिमाग है, ये सोचता बहुत ज़्यादा है। जब आप यहाँ आएंगे तो जब उसी हिसाब किताब में रहेंगे, उसी माहौल में रहेंगे, तो आप अरबी बोलना ऑटोमेटिकली सीख जाएंगे। और सीखने की कोशिश भी आप करेंगे और करना भी चाहिए, क्योंकि अगर आपको इंग्लिश आ रही है तो ज़्यादातर इंग्लिश में मत बात करिए, कोशिश करिए अरबी में बात करने का। अरबी जितना अच्छा से आप सीखेंगे उतना ही आपके लिए फायदेमंद रहेगा, ये जान लीजिए। जितना बढ़िया से अरबी आपको समझना और बोलना आ जाएगा, फिर उतना आसान आपका यहाँ जिंदगी, यहाँ उतना आसान आपका रहना, सब कुछ हो जाएगा, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो बात करते हैं, जब आप स्टार्टिंग में आते हैं या जब आप पहली बार आते हैं तो आपको अपने कफील के साथ कैसे रहना, कैसे मैनेज करना है और आपका कफील आपसे क्या क्या करवाएगा। तो दोस्तों अगर आप मान लीजिए पहली बार आ रहे हैं किसी कफील के यहाँ, नए हैं, तो आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि आपको सिर्फ अपनी गाड़ी से मतलब रखना है, अपने काम से मतलब रखना है। अगर आपका कफील बोलता है, वैसे स्टार्टिंग में तो कोई नहीं बोलता, लेकिन अगर बोलता है कि हमारा घर है ये धुल दो, या हमारी गाड़ी धुल दो, या ये काम कर दो, वो काम कर दो, तो जो आपके मन में आए वही करो, गाड़ी चलाने के अलावा। नहीं आए तो बोल दो साहब कि मैं नहीं कर सकता, मैं गाड़ी चलाने आया हूँ, सिर्फ गाड़ी ही चलाऊंगा। हालांकि स्टार्टिंग में नहीं कहते, लेकिन जब धीरे धीरे एक दो महीना तीन महीना बीतता है तो कहने लगते हैं। तो अगर आपका मन कह रहा है करने के लिए तो कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं है, करना चाहिए। हल्का फुल्का कोई काम अगर बोल देता है, भाई यहाँ आप आए हो उसके घर पे, तो आपको उसके हिसाब से रहने के लिए उसका कहा मानना पड़ेगा। हल्का फुल्का अगर माने रहोगे तो वो भी आपका हेल्प करेगा।
अगर पहले ही आप उससे बात बिगाड़ते हो तो फिर आपका समझेगा कि ये तो आदमी जो है हमारा कहना नहीं मान रहा है, अच्छा नहीं है। लेकिन धीरे धीरे आप अपने हिसाब से देखिए, अपने हिसाब से देखिए आपको क्या करना है, उस हिसाब से आप मैनेज करिए। धीरे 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 उसी हिसाब से आप जब दो महीने, तीन महीने, चार महीना बीतेगा तो आप सब समझ जाएंगे, सीख जाएंगे, फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आपके मन में आपका दिल जो भी गवारा करता है बस उतना ही काम कीजिए। बाकी ये लोग तो चाहते हैं कि हमारा ड्राइवर सब कुछ करे। यकीन मानो ये लोग सोचते हैं कि हम ड्राइवर मंगवा लिए हैं तो हम ड्राइवर से सारा काम करवाएं, घर का भी और बाहर का भी। तो ऐसा नहीं है दोस्तों। पहली बार जब आप आते हैं तो अपने काम से ही काम रखिए, फालतू कोई काम मत करिए, तभी ठीक है। बहुत लोग हैं, हम देखे हैं मारे वाह वाही में ये करेंगे वो करेंगे, नहीं, ऐसा नहीं करना है। वो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं करेगा। आप डरेंगे अगर कि अगर हम नहीं उसका कहना मानेंगे तो हमको ये कर देगा वो कर देगा, नहीं, कुछ नहीं होगा। यकीन मानिए कि यहाँ का नियम कानून बहुत सख्त है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो यहाँ आपके लिए भी नियम कानून है। तो दोस्तों अगर आप अपने हिसाब से रहते हैं तो यकीन मानिए साल भर में, छः महीने से साल भर के अंदर आप सब कुछ मैनेज करना सीख जाएंगे। फिर आपको हर एक चीज बहुत ही आसान लगेगा, फिर आपका मन लगेगा। लेकिन अगर वही चीज आप कफिल के या अपने वाहवाही में सब कुछ करते हैं तो इतना आपको ये मान के चलिए कि आपको सांस भी नहीं मिलेगा लेने के लिए, इतना बिजी कर देंगे आपको, इतना काम बता देंगे कि आप फुर्सत ही नहीं पाएंगे कुछ करने के लिए। तो थोड़े से लालच में या किसी भी वाहवाही में बिल्कुल भी नहीं, अपने काम से काम मतलब रखना, बिल्कुल भी नहीं डरना है। अगर आप डरेंगे तो ये लोग डरवाएंगे आपको, नहीं डरेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ये लोग बिल्कुल भी फिर परेशान नहीं करेंगे। हिसाब से रहना, अब इतना भी हिसाब से नहीं रहना है कि उसको भी बुरा लगे। देखो आदमी का जो लैंग्वेज होता है, बिहेवियर होता है, वो इस हिसाब से होता है कि आप इस हिसाब से उसको आ, मैनेज करिए कि वो बुरा भी ना माने और आप अपना लाइन भी क्लियर रखें। आपको यहाँ पे इतनी फैसिलिटी मिलेगी, इतनी फैसिलिटी मिलेगी आपको कि अगर कफिल आपको परेशान करता है तो आपके लिए लेबर कोर्ट है, हर एक चीज है, सब कुछ है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा इस समय ये जो सिचुएशन चल रही है।
अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है, थोड़ा सा भी आप नेट वगैरह चलाना जानते हैं तो ट्वीट वगैरह करके आप बहुत कुछ कर सकते हैं। लेकिन वही जो अनपढ़ रहते हैं, जिनको कुछ नहीं पता रहता, वो आ, बस बाबा हाँ बाबा ये बाबा ये सब करते रहते हैं, आगे पीछे घूमते रहते हैं। ऐसा नहीं करना है। हाँ, लेकिन अगर कफील को खुश रखना है तो हल्का फुल्का उसका भी कहना मानना पड़ेगा। कफील अगर आपका, देखो यहाँ पे आपको ड्यूटी करना है मैडम की, लेकिन खुश रखना है कफील को, ये चीज मान के रखिए। कोई भी प्रॉब्लम होती है तो सीधे कफील से बोलिए। अगर कहीं भी थोड़ा सा भी उल्टा सीधा, जैसे आप मान के चलिए किसी के घर में आए और लड़के या लड़की कुछ भी बदमाशी करते हैं, कुछ भी उल्टा सीधा अनाप शनाप कोई काम बोलते हैं, तो सीधे अगर आपको वो चीज बुरा लग रहा है तो सीधे अपने कफील के पास फोन कीजिए और बोलिए, बिल्कुल भी मत डरिए, बोलिए तो कफील आपका फिर टाइट हो जाएगा। यहाँ पे यकीन मानिए कि कफील अगर सही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर मैडम बोलती है या ज्यादा घूमती है या कोई भी प्रॉब्लम होता है तो यहाँ पे कफील अलग बोलेगा, मैडम अलग बोलेगी, तो आपको सिर्फ कफील का सुनना है। कफील का सुनेंगे तो सारा सब कुछ क्लियर रहेगा आपका। यहाँ पे सऊदी का चलता है, ये ये चीज मान के चलिए मैडम का भी चलता है, लेकिन ज्यादातर आपको सऊदी के टच में रहना है, सऊदी को खुश रख के रहना बस। तो दोस्तों यही वीडियो थी, हमने सोचा आपको बता दूं, इससे आपको काफी हेल्प मिलेगी। ये चीज अपने दिमाग में जितनी भी बातें हमने बताई है उस वो अपने दिमाग में रख लीजिए कि यहाँ आने पे बिल्कुल भी नहीं डरना है आपको, बेहिचक आपको अपने हिसाब अपने नियम कानून से रहना है, कोई गलत काम नहीं करना है, अपने आ, सारे रूल को फॉलो करना है यहाँ के, और ट्रैफिक रूल को फॉलो करना है, कोई जुर्माना वगैरह ना आए, गाड़ी पार्क में सही से पार्क करना है, नियम कानून से चलाना है, रेड लाइट नहीं तोड़ना है या रेड लाइट जंप नहीं करना है या कोई भी मतलब उल्टा सीधा काम नहीं करोगे तो आपका कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो यही छोटी सी जानकारी था। वीडियो को करते हैं खत्म, फिर मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में। और दोस्तों वीडियो खत्म करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब किए रहेंगे तो आप लोगों को काफी मोटिवेशन मिलेगा यहाँ आने पर। जितना भी डर है हम गारंटी लेते हैं कि अगर हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब किए रहेंगे तो आपका सारा डर हम निकाल देंगे। फिर आप आराम से इजी से सऊदी आ सकते हैं, रह सकते हैं आप बिल्कुल बिना डरे। तो मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए बाय।